एक बार फिर से आपसे का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपनी युटूब चनल अब है एक्सल कम्प्यूटर में आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं चार नौबर को ट्रिपल सी एक्जाम में आए हुई इनको बहुत बहुत धन्यवाद इस्ट्रेंड्स आप भी क्लास में हम आपके नाम के साथ डिसकस कर सकें ताकि जिनका भी नेक्स डे एक्जाम है उनकी आसानी से हेल्प हो सकें कुष्टन्स आप हमें फेस्बूक और इंस्टाग्राम पर अभाय एक्जल कंप्यूटर सेर्च करके सेंड कर सकते हैं अगर आप वाट्सअप पर सेंड करना चाहते हैं तो हमारा वाट्सअप कॉंटेक्ट है 8181-87-1106 अगर आप मेल करना चाहते हैं तुमारी मेल है अभा इस टाइम वेश्ट ना करते हुए चले सुरू करते हैं आज की एक क्लास हमारी क्लास की टाइमिंग है सुबा साथ बजे दूसी क्लास है साम को साथ बजे और तीसी क्लास है साम को नौ बजे जिनका वे ट्रिपल सी का एक्जाम है वा हमारे इन तीनों क्लास को जलोटेंट क प्रोटोकॉल होता है यह इंटरनेट का सबसे मूलभूत या पिर कहें इंटरनेट का सबसे इस्टेंडर प्रोटोकॉल होता है आपके options है यहाँ पर File Transfer, Email, Remote Login Service and fourth option है All of ABA तुछ इस TCP IP जब मूलभूत प्रोटोकॉल है तो इसका उप्योग File Transfer भी होता है यहाँ इमेल में भी इसका प्रोटोक होता है साथी साथ Remote Login Service में भी इसका प्रोटोक होता है तो इसका राइट आंसर क्या जाएगा Option 4 All of ABA याद रखिएगा TCP IP का मुख्यों प्रोटोक यह सब कुछ होता है अब next NIBAARD STAND FOR NIBAARD का नाम आप सबने शुना होगा मैंने बहुत बारा आपको बताया है नBAARD के बारे में नBAARD क्या है एक ऐसी संच था है जो रिरन उपलत कराने का काम करती है तो नाबार का full form क्या होता है ये exam में पूछा गया था तो नाबार का full form है National Bank of Agriculture and Ruler Development याद रखिएगा National Bank of Agriculture and Ruler Development ठीक है ना अब next देखते हैं लाइनिक्स एक free open source operating system है ट्रू या फाल्स ट्रू एन फाल्स एक कुश्चन्स एक्जाम में बहुत कम आते हैं लेकिन जो भी कुश्चन्स हैं काफी important है तो लाइनिक्स एक free open source operating system है ट्रू या फाल्स जल्दी बताईए तो इसका right answer है आपका option first true ठीक है ना लाइनिक्स का है आपका एक free open source operating system है अब next देखते हैं पेज को नीचे करने के लिए किस key का प्रियोग करते हैं page down, page up, up या फिर down तो श्रेंज पेज को नीचे करने के लिए हम page down का प्रियोग करते हैं पेज में उपर जाने के लिए हम क्या करते हैं पेज अप करते हैं उपर के लिए और पेज को नीचे करने के लिए पेज डाउन का प्रियोग किया जाता है अब नेस्ट विश्चिन क्या हमें अपने पासवर्ड को चेंज करना चाहिए ट्रू या फिर फाल्स तो इस एक कोई भी पासवर्ड है उससे हमें चेंज करते रहना चाहिए ताकि किसी को भी हमारे पासवर्ड के बारे में ना पता चले और कोई भी हमारे डाइटा को चोरी ना कर सके तो यहां पर यह पूछा है कि true होगा का false तो यह क्या है आपका बिलकूल true है अब नेक्स्ट है हमारा CMR CMR का full form क्या है तो स्टेंट CMR का full form होता है Customer Relationship Management याद रखिएगा काफी important है और exam में बहुत बार पुछा आ चुका है और ये question कल भी exam में आया था ठीक है ना CMR का full form तो Customer Relationship Management होता है CMR का full form अब आगे देखते हैं यहाँ पर दिया है Host Name Case Sensitive होता है True और False ठीक है ना Host Name क्या होता है आप जानते हो तो ये Host Name Case Sensitive होता या फिर नहीं होता है जन्दी उताइए तो ये क्या होगा आपका False होगा वेगी Host Name क्या है Case Sensitive नहीं होता है ऐसे एक्जाम मेंfour और आता है क्या Email ठीक है ना Email Case Sensitive होती है या फिर नहीं होती है तो इमेल भी आपके Case Sensitive नहीं होती है हाना इसके लावाных Quarter और आता है आपके एक्जाम में Password कुरेगा ठीक है Password Case Sensitive होता है या पिर नहीं होता है तो जो Password है हमें इसी format में इसको put करना होगा यहाँ पर A capital में तो हमें capital में put करना होगा बाकी BHY small में है तो small में ही put करना होगा तो password आपका case sensitive होता है जबकि email आपकी case sensitive नहीं होती है इसी प्रकार से host name क्या है आपका case sensitive नहीं होता है याद रखेगा अप next यहाँ पर दिया हुआ है आपका SGML ध्यान से देखिए questions को काफी important question आपका यह SGML का full form क्या होता है इस trends जल्दी से comment करके बताईए कि आपके SGML का full form क्या है ठीके ना बहुत बार exam में पूछा चुका है जल्दी बताईए अभी इस answer आपको बताते है next question है F, S, F के founder कौन है ठीके ना F, S, F full form क्या होता है यह भी आपके exam में आता है तो इसका full form होता है free software foundation क्या होता है free software foundation ठीके ना और इसके founder कौन है Richard Stallman कौन है Richard Stallman है यहाँ पर SGML दिया है SGML का संबंद किस्ते है आपके language से ही है है यह आप जानते है इसका full form क्या होता है इसका full form होता है standard standard generalized G, E, N, E, R, A, L, I, G generalized markup language ठीक है ना L, A, N, G, U, A, G markup language यह है आपके SGML का full form ठीक है काफे important है आप next देखते हैं network से जुड़े दो computer का IP address same हो सकता है ठीक है ना मालीजे एक ही network से दो computer आपस में जुड़े हुए है तो क्या दोनों computers के IP address same हो सकते है या फिर नहीं true and false question यह भी है जल्दी बताई क्या होगा तो बिल्कुल false है ठीक है ना ऐसा नहीं है सभी computer जो भी होते हैं हर system का एक unique IP address होता है ऐसा नहीं कि एक network से जुड़े हुए हैं तो उनके IP address same होंगे सभी के IP address क्या होते हैं अलग-अलग होते हैं तो right answer क्या होगा यहाँ पर false अब next देखते हैं आगे यदि किसी square को बनाते समय shift के साथ ना बनाए तो प्रतिमिम कैसा बनेगा छोटा बनेगा बड़ा बनेगा पूर्ण square नहीं बनेगा slide के बीच में नहीं बनेगा जल्दी बताइए कोई square बनाते समय shift का प्रयोग ना किया जाए तो क्या होगा देखिए यहाँ पर हम आपको powerpoint में दिखाते हैं कि कोई shape है क्या effect पड़ेगा ठीक है ना answers का होगा कि पूर्ण square नहीं बनेगा कैसे होता है आप देख लीजी यहाँ से layout change करते है और यहाँ पर बहुत साई shape है यह माली j square हमने ले लिया ठीक है rectangles है आपके तो यहाँ से एक rectangle मैंने यह ले लिया आप suppose that यहाँ पर देखिए अगर यह पहला में बिना shift के बना रहा हूँ तो क्या हो रहा देखिए बिना shift के बनाते जा रहा है इसका आकार क्या है कहीं जादा कहीं कम हो जा रहा है देखें जैसे यह तो क्या square है यह नहीं है बिलकुल भी नहीं है अगर इसी को क्या करें हम shift के साथ में बनाएं तब देखिए shift के साथ में बना रहा है तो यहाँ पर करोगे तो यह square के ही format में रहेगा तो यह आपर question है कि shift के साथ में अगर किसी square को ना बनाए तो क्या होगा तो right answer क्या बचाएगा इसका pool square नहीं बनेगा अब next देखते हैं आगे एक nibble कितने byte के बराबर होता है sorry, यहाँ byte नहीं bit होना चाहिए, ठेके ना bit एक nibble कितने byte के बराबर होता है 8 bit, 4 byte, 4 bits या 8 byte तो यह इसका right answer क्या होगा इसका right answer है आपका option third, 4 bits एक nibble, 4 bit के बराबर होता है याद रखिएगा, काफी important यह भी अब next email भेजने के लिए किस प्रोटोकॉल का उप्योग किया जाता है SMTP, POP3, IMAP या none of these तो students, email भीजने के लिए किसका प्रयोग करते हैं तो email भीजने के लिए हम SMTP प्रोटोकॉल का उप्योग करते हैं SMTP का full form क्या होता है SMTP का full form है Simple Mail Transfer Protocol याद रखिए काफे important है Simple Mail Transfer Protocol होता है जिसका उप्योग mail को भेजने के लिए करते हैं next यहाँ पर दिखिए दिया है POP3 POP3 का full form क्या होता है Post Office Protocol है ना इसका उप्योग क्या होता है तो mail receive करने के लिए या mail download करने के लिए हम POP3 प्रोटोकॉल का उप्योग करते है next है IMAP IMAP का full form क्या है Internet Masses Access Protocol ठीक है Internet Masses Access Protocol होता IMAP का full form मतलब mail को आने में जाने में जो access timing होती है उनसा भी timing के लिए इसका उप्योग किया जाता है याद रखिएगा काफे important questions है और तीनो points हो आप याद रखिए exam में ये भी आ सकता है कि निम्ने से कौन सा email के protocol नहीं है FN निम्ने से कौन कौन से email के protocol है तो SMTP, POP, IMAP ये तीनों आपके email के ही protocol होते है ठीक है ना अब next देखते हैं आगे justify करने की shortcut की क्या है control plus J, control plus Sip plus J, control plus L and control plus R, ठीक है justify मतलब paragraph को set करना जैसे यहाँ पर देखिए हम writer open कर लेते हैं और writer में हम किसी word को या किसी paragraph को justify करके दिखाते हैं यहाँ पर suppose that मैंने लिख लिया है अब है, है ना तो क्या करना है, ये जैसे ये है अगर control plus J करेंगे तो यहाँ पर ये क्या हो जाता है justify हो जाता है, है ना control plus R करते हैं, तो right side में हो जाएगा यहाँ पर zoom percentage कम कर लेते हैं ताकि clear आपको दिखाई दे देखेए, है ना, यहाँ हो गया लेकिन इसी को control plus J करें तो देखें क्या हो गया है, ये justify हो गया जैसे ही से होना चाहिए, वैसे यहाँ पर ये हो गया, ओके तो justify करने काम कौन करता है control plus J, यहाँ पर shortcut की भी आपको दिख रहे होगी, justify क्या लिखी हुई है, control plus J है ऐसी ही, right line के लिए control plus R है, left line के लिए, sorry, center के लिए control plus E है, और यहाँ पर last में left line है कितने आगे, Mac address कितने डिजिट का होता है, 15 डिजिट, 12 डिजिट, 14 डिजिट या फिर 16 डिजिट तो इसका right answer क्या होगा, right answer इसका option second, 12 डिजिट, Mac address का है, manufacturing address होता है, तो यह 12 डिजिट का होता है, आपके exam में इसी related एक question और आता है कि क्या Mac address को change किया जा सकता है, तो बिल्कुल फाल्स है, हम Mac address को change नहीं कर सकते हैं, जबकि IP address को हम change कर सकते हैं, ठीक है ना, लेकिन यह manufacturing address है, इसको बदला नहीं जा सकता है, तो श्रेंड्स, आजए क्लास में इतने ही questions, जिनका भी next exam है, उन्हें मेरी तर से बहुत-बहुत सुखकाम नहीं, all the best, best of luck, आप सभी का exam बहुत अच्छा हो, और सभी लोग S-grade से प्रिपल सी का exam टॉप करें, वीडियो पशंद आया हो, तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए मेरमार हैं, तो subscribe कर दीजिए, साथी बगल में जो बेल आइकन है, उसे जरूद प्रिस करिए, ताकि time to time आपके पास notification आती रहे, और आसानी साथ सभी वीडियो देख दे रहें, thanks for watching my video, फिर मिलते हैं next class में, तब तक के रिए, bye